हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Mummy ki Rasoi में। आज हम जा रहे हैं बनाने इडली पकौड़ा। आपने इडली खाई होगी लेकिन इडली पकौड़ा नहीं खाई होगी, तो वीडियो को पूरे एंड तक देखना, स्किप मत करना। बनाने का तरीका बहुत ही आसान है, तो चलिए शुरू करते हैं। इडली पकौड़ा बनाने के लिए हमने चावल लिया। चावल को चार से पाँच घंटे तक पानी में छोड़ दिया है। इसके बाद हम मिक्सी का जार लेंगे, चावल को ऐड कर देंगे, साथ ही थोड़ा सा पानी डालकर एक इसका अच्छा सा पेस्ट रेडी कर लेंगे। साथ ही हम इसका ढक्कन लगा लेंगे। तो ये देखिए हमारा पेस्ट बनकर रेडी हो गया, कितना परफेक्ट लग रहा है ना। अब हम इसको चम्मच की सहायता से एक मिनट तक ऐसे ही मिलाते रहेंगे। मिलाने से इसका अच्छे तरीके से फ्लेवर आ जाएगा, तो आप लोग भी मिलाते रहिएगा। एक मिनट होने के बाद ये देखिए हमने सबको मिला दिया। इसके बाद हम इसमें एक चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे, साथ ही साथ हम तीन से चार चम्मच बेसन डालेंगे। बेसन से इसका फ्लेवर टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा, तो आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। साथ ही साथ एक चम्मच नमक डालेंगे, क्योंकि नमक के बिना तो फ्लेवर नहीं आएगा, तो नमक तो डालना ही पड़ेगा। इसके बाद इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इसके बाद हम काली मिर्च जीरा पाउडर डालेंगे, साथ ही साथ थोड़े से लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इसके बाद हम इन सबको मिला लेंगे। तो है ना बनाने का तरीका बहुत ही आसान, इसमें कुछ लगता भी नहीं है। जो हमारे घर में सामान होता है बस हम उसी से बना लेते हैं। ये बहुत ही अच्छा नाश्ता है, आप इसका सुबह या शाम के साथ जब मन करे आप तब खा सकते हैं। इसके बाद इसको ढककर आधे घंटे तक छोड़ देंगे। तो ये देखिए आधे घंटे बाद कितना फूल कर रेडी हो चुका है ना, कितना परफेक्ट लग रहा है ना। इसके बाद हम इसमें एक प्याज डाल देंगे, साथ ही साथ थोड़े से हरी मिर्च डाल देंगे। इन सबसे इसका फ्लेवर टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो है ना बनाने का तरीका बहुत ही आसान, इसको अच्छे तरीके से मिला लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe करिए, साथ ही bell icon को प्रेस कर कर ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करिए। तो ये देखिए हमारा बैटर रेडी हो गया। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके बाद हम इडली का स्टैंड लेंगे। अगर आपके पास इडली का स्टैंड नहीं है तो आप छोटे से कटोरी में भी बना सकते हैं। इसके बाद हमने एक बड़ा पतीला में थोड़ा सा पानी डाल दिया, इसको अच्छे तरीके से हीट होने देंगे, साथ ही इसको ढक देंगे। इसके इडली स्टैंड में हम ऑयल लगा लेंगे। ऑयल इसलिए लगाएँगे ताकि हमारी इडली जो है ना अच्छे तरीके से निकल जाए। तो ये देखिए बैटर भी रेडी हो गया। अब हम एक एक करके डाल देंगे। हमें इसमें ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि फूलने के बाद ही ऊपर आ जाएगा खुद ही, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। तो ये देखिए हमने सबको डाल दिया है। इसके बाद हम सबको लगा लेंगे और साथ ही इसका ढक्कन लगा लेंगे। तो है ना बनाने का तरीका बहुत ही आसान। अगर आप इसको एक बार खाएँगे तो वाह वाह करेंगे, तो आप लोग एक बार जरूर ट्राई करिएगा। तो ये देखिए हमने तीनों स्टैंड को डाल दिया। इसके बाद हम इसका ढक्कन लगा देंगे।
तो ये देखिए हमारा पानी अच्छी तरह से हीट हो चुका है। अब हम इडली को डाल देंगे उसमें, साथ ही ढक्कन लगाकर चार से पाँच मिनट तक अच्छी तरीके से इसको उबालेंगे। तो देखिए चार से पाँच मिनट होने के बाद इसका कलर भी चेंज हो गया ना, कितना अच्छा लग रहा है ना। अब हम इसको चाकू से चेक करेंगे तो ये देखिए चाकू में नहीं लगा, यानी कि हो चुका है। अब हम एक एक करके ऐसे निकाल लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe जरूर करिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे नए नए तरीके से वीडियो लेकर आते रहते हैं। और साथ ही bell icon को प्रेस कीजिएगा। तो चलिए अब हम इसको फ्राई करते हैं। तो ये देखिए हमने सबको निकाल लिया, कितना परफेक्ट लग रहा है ना। ऑयल हमारा अच्छी तरीके से हीट हो चुका है। अब हम एक एक इडली को डाल देंगे। आपने इडली बनाकर तो खाई होगी, लेकिन आपने इडली पकौड़ा नहीं खाया होगा, तो आप लोग एक बार जरूर खाइएगा। साथ ही हम गैस की फ्लेम को मीडियम रखकर फ्राई करेंगे, तो आप लोग भी मीडियम रखिएगा। अब हम इसको छलनी की सहायता से एक एक करके पलट देंगे। तो ये देखिए तेल हमारे कैसे डांस कर रहे हैं। तो देखिए इसका कलर चेंज होने लगा ना, तो अब हम इसको निकाल लेते हैं। वाह, कितना अच्छा लग रहा है ना, आपके मुंह में पानी आ गया ना। तो आप लोग भी एक बार जरूर ट्राई करिएगा। बनाने का तरीका भी तो बहुत ही आसान है। इसके बाद सेकंड बैच को भी डालकर ऐसे हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी इडली बनकर रेडी हो गई। कितनी सॉफ्ट लग रही है ना, कितनी अच्छी भी लग रही है। अंदर से तो सॉफ्ट है लेकिन ऊपर से बहुत ही कुरकुरा है। तो चलिए सर्व करते हैं। ये लीजिए हमारी इडली, साथ ही हमने चटनी के साथ इसको सर्व किया है, तो आप लोग भी चटनी के साथ सर्व कीजिएगा। तो देखिए इडली पकौड़ा बनकर रेडी हो गया, कितना अच्छा लग रहा है देखने में भी और खाने की तो बात ही अलग होगी। इसका डिजाइन भी कितना अच्छा आया है। इसके बाद हम इसमें फ्लेवर लाने के लिए थोड़ा सा चाट मसाला डाल देंगे। चाट मसाले से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा, तो आप लोग भी एक बार जरूर डालकर खाइएगा। तो है ना बनाने का तरीका बहुत ही आसान है, आपने इसके बस 10 मिनट में आसानी से बना लेंगे, साथ ही झटपट बना लेंगे, कोई दिक्कत कोई मुश्किल भी तो नहीं है, बहुत ही आसान रेसिपी है। तो चलिए हम आपको इस अंदर से भी तोड़कर दिखाते हैं। तो ये देखिए अंदर से कितना सॉफ्ट लग रहा है, लेकिन ऊपर से कितना कुरकुरा लग रहा है। तो है ना इसका दो दो मजा। तो आप लोग भी बनाइए, खाइए, खूब एंजॉय कीजिए। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, नीचे कमेंट करके बताएं कि आज की रेसिपी कैसी लगी। चैनल को Subscribe करें।